गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज हम आपको करा रहे हैं वर्ड मीनिंग। इसके पहले आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा था, Chapter 11 था, पिंजरे में शेर। तो ये चैप्टर था राजा अकबर के दरबार का। इसमें लेख दिया गया था, Chapter 11 था, पिंजरे में शेर। और राजा अकबर के दरबार का एक अनोखा किस्सा था। राजा अकबर जो थे, उनके दरबार में नौ रत्न रहते थे। उनमें एक नाम था उनके बीरबल का। तो जो बीरबल थे वो नौ रत्नों में से एक थे, बहुत ही बुद्धिमान थे। तो आसपास के जो राजा थे वो अपना कोई ना कोई ऐसा एक वाक्या वहाँ पे भेजा करते थे उनको आजमाने के लिए, बीरबल की बुद्धिमत्ता के लिए कुछ न कुछ किया करते थे। और आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाने की होड़ में लगे रहते थे। <clears throat> तो एक बार जो था फारस का एक राजा था, उसने फरमान भेजा था और अकबर के दरबार में। और क्या था कि उस फरमान में एक पिंजड़ा था, पिंजड़े में एक शेर था और उस शेर को एक पिंजड़े में रखा गया था, चारों तरफ से पिंजरा बंद था। लेकिन फारस के जो राजा थे उनका ये कहना था कि आप उस शेर को बाहर निकाल लीजिए और हमें पिंजरा वापस कर दीजिए। ना तो पिंजड़े को तोड़ा जाएगा और ना ही खोला जाएगा, पिंजड़ शेर जो है उनका बाहर आना चाहिए, ठीक है। तो राजा के दरबार में सभी लोग बड़े हैरान थे और सोच रहे थे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि पिंजड़ा को खोलना भी नहीं है और उनको सलाखों को तोड़ना भी नहीं है, लेकिन शेर बाहर कैसे आएगा। सभी बड़े आश्चर्यचकित थे। इसके बाद में बीरबल को बुलाया गया। जब बीरबल आए तो उन्होंने शेर को और पिंजड़े को दोनों को बड़े गौर से नज़दीक से देखा और छू कर उसको देखा शेर को। तो उन्हें पता चला कि ये जो शेर है वो मोम का बना हुआ है।
उन्होंने राजा के दरबार में जो सेवक रहते थे उनको आदेश दिया। उनसे कहा, आप तीन चार सलाखें लोहे की गर्म करके ले आइए। बीरबल ने सलाखें मंगाई और शेर जो था मोम का उसमें लगाई। जैसे सलाखें शेर में लगी, वैसे पूरा का पूरा शेर पिघल कर बाहर आ गया। अब बीरबल ने कहा, लो, आप अपना खाली पिंजरा ले जा सकते हैं क्योंकि शेर बाहर आ गया है। तो इस तरीके से बीरबल जो थे बहुत ही बुद्धिमान थे। ठीक है तो ये स्टोरी और ऐसी ही बहुत सारे किस्से या बहुत बहुत सारी कहानियाँ अकबर से जुड़ी हुई हैं, अकबर और बीरबल से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि अकबर जो थे बहुत ही अपने समय के बहुत ही अच्छे राजा थे और उन्होंने सभी धर्मों का वो सम्मान भी करते थे और बहुत ही न्यायप्रिय राजा थे। उनके दरबार में अक्सर ऐसे सब किस्से हुआ करते थे। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। अब अब आपको क्या करना है, अपनी हिंदी लिटरेचर की नोटबुक में चैप्टर का नाम डाल के वर्ड मीनिंग लिखनी है, ठीक है। वर्ड मीनिंग आप लिखेंगे तो एक साइड में लिखेंगे शब्दार्थ और Class 5 के सभी बच्चे अपना वर्क हमें सेंड करेंगे, ठीक है। सभी बच्चे अपना वर्क सेंड करेंगे और आपको नोटबुक चेक करानी है तो आप सैटरडे को अपनी नोटबुक सबमिट कर दीजिए और मंडे को आके ऑन स्पॉट ले जाइए, ठीक है बच्चों। अब आता है आपका वर्ड मीनिंग। दरबार। दरबार मीन्स होता है सभा, जहाँ राजा बैठे होते हैं और उनके मंत्रीगण वहाँ पे बैठते हैं और राज्य के राजकाज के लिए सलाह मशवरा करते हैं, राज्य की उन्नति के लिए, तो होता है दरबार। और वहाँ पे बैठने वाले लोग कहलाते हैं दरबारी। इसके बाद आपका है उपहार। उपहार मीन्स होता है भेंट, किसी को गिफ्ट देना भेंट कहलाता है या उपहार देना, ठीक है। अब आता है धातु। धातु मीन्स होता है द्रव्य, जितने भी सोना चांदी ये सब है, सब धातु में आती है। निरीक्षण माने होता है जांच करना, मुआयना करना। पिघलना, गर्मी पाकर गलना। नेक्स्ट मूर्ति। मूर्ति मीन्स होता है प्रतिमा। दरबार, दरबार द्वार मीन्स होता है दरवाजा।
नेक्स्ट संभव। संभव मीन्स होता है मुमकिन, पॉसिबल। कोई भी काम है अगर आप ईमानदारी से करते हैं तो आपका काम संभव है कि आप कर लेंगे। फिर है मोम। एक प्रकार का चिकना पदार्थ होता है मोम, तो सभी बच्चे जानते हैं कि जैसे कैंडल बनती है हम लोगों की, तो कैंडल वो मोम कहलाती है। नेक्स्ट है सानी। सानी मीन्स होता है जोड़ का, समता रखने वाला। सानी जोड़ का, ठीक है। कोई बेजोड़ चीज़ हो तो उसको कहेंगे आपका कोई सानी नहीं है, मतलब आपका कोई जोड़ नहीं है, आप बेमिसाल हो, ठीक है। तो सभी बच्चे ये वर्ड मीनिंग अपनी हिंदी लिटरेचर की नोटबुक में अच्छी राइटिंग में लिखकर हमें सेंड करें। ओके बच्चों, okay, bye bye, have a nice day, take care.